जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के बाद से आतंकी संगठनों को निशाना बनाया गया है, इसलिए जैश ए मोहम्मद ने Nagpur में आरएसएस कार्यालय में रेकी की है। यह बयान भाजपा नेता गिरीश महाजन ने शुक्रवार को जलगांव में दिया। अब इस पर देवेंद्र फडणवीस ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की इमारतों की जैश ए मोहम्मद द्वारा रेकी करना बेहद गंभीर मामला है। जैश ए मोहम्मद द्वारा Nagpur में आरएसएस मुख्यालय की रेकी के इस मामले में विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि ये जानकारी अब पुलिस और केंद्रीय एजेंसियों तक पहुंच गई है, इसलिए माना जा रहा है कि महाराष्ट्र पुलिस और केंद्र सरकार इस संबंध में उचित सावधानी बरतेंगी। इसे बहुत गंभीरता से लिया जाना चाहिए, ऐसा रिएक्शन देवेंद्र फडणवीस ने दिया है। Nagpur में पूर्व में हुए एक बड़े आतंकी हमले के मद्देनजर सुरक्षा बलों को अलर्ट कर दिया गया है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने शुक्रवार को कहा कि आतंकवादी संगठन शहर में हमलों को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं। इसमें जैश ए मोहम्मद का नाम सामने आ रहा है। उन्होंने कहा, पिछले कुछ दिनों में हमें पता चला है कि जैश ए मोहम्मद के कुछ आतंकवादी Nagpur में कुछ जगहों पर रेकी कर रहे हैं। रेकी को भी रोकथाम अधिनियम के तहत अपराध के रूप में सूचित किया गया है। फिलहाल nagpur crime ब्रांच मामले की जांच कर रही है।
नाही, हे, अ, ही अतिशय गंभीर बाब आहे आणि मला असं वाटतं की, अ, याची माहिती आता, अ, पोलिसांना आणि केंद्रीय यंत्रणांनाही मिळालेली आहे. त्यामुळे या संदर्भात योग्य खबरदारी महाराष्ट्राचे आपले पोलीस आणि केंद्रीय यंत्रणा मिळून घेतील. पण मला असं वाटतं की याला अतिशय गांभीर्याने घेतलं पाहिजे.